तो ये है नौ महीने का चंदन का पौधा जो काफ़ी अच्छा बढ़ रहा है। तो मैंने इसको लकड़ी के सहारे बाँध रखा है ताकि ये सीधा बढ़े। और सबसे पहले मैं आप सभी का Sardar field border farming channel में स्वागत करता हूँ और यही कहूँगा कि हमेशा अपने काम में व्यस्त रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो। तो चंदन की खेती अपने खेती के छोर पर करने के फ़ायदे मैंने बहुत सारे वीडियो भी बनाए इस पर। अभी यहाँ पर देखो एक फ़ायदा ये है कि ये जो नीम का पौधा दिख रहा है, ये मैंने लगाया नहीं। तो क्या होता है, आसपास अगर हमारे आसपास नीम के पेड़ है तो जो उसका बीज होता है वो पंछी यहाँ यहाँ पर लाते हैं, भी फल खाते हैं तो जगह जगह पर नीम के पौधे निकलते रहते हैं। तो अभी ये फर्स्ट का काम करेगा। सिर्फ हमें क्या करना है, ये जो चंदन का पौधा है, पेड़ है, अभी अब पौधा ही छोटा है, तो इससे इसे हमेशा छोटा रखना है। तो इसके हमें कटिंग करनी है समय समय पर इस पौधे की, ताकि ये चंदन से बड़ा ना हो। तो आज मैं चंदन के साथ साथ एक कहानी भी सुनाने वाला हूँ आपको। तो कहानी ये है कि पुराने ज़माने की कहानी है। तो एक कहानी सुनाने के पीछे एक मकसद भी है, तो आपको बाद में पता चलेगा। तो पहले आपको सुनो, अच्छा लगता है तो भी, वरना अपना समय बर्बाद ना करो कि सब जो खेल है वो समय का है। जो भी कोई हो, समय कहाँ पर बिता रहा है उस पर ही उसको आगे फल मिलने वाला है। जैसे मैंने अभी चंदन के पौधे खेती के छोर पर लगाए, कुछ पेड़ बहुत बड़े भी हो चुके हैं। तो मैंने मेरा जो समय वो सही काम के लिए इस्तेमाल किया। तो अभी तो नहीं, लेकिन आगे जाकर उसको उसका मुझे कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा। तो इसलिए मैं अभी ये कहानी बताने वाला हूँ। तो एक राजकुमार था, तो अपने शहर में, नगर में बोलो, पुराने ज़माने की बात है, वो शाम को टहलने के टहलने के लिए निकला। तो कुछ लड़कियाँ वहाँ पर जो कुआँ थी, पुराने ज़माने की बात है तो कुएँ की बात चलेगी, तो कुएँ पर पानी भर रही थी। तो उनकी जो बातचीत चल रही थी वो बातचीत सुनने के लिए राजा थोड़ा वहाँ पर, राजकुमार नॉट राजा, राजकुमार वहाँ पर ठहरा। तो उन्होंने उनकी बातें सुनी, तो बातें सुनते सुनते राजकुमार को ऐसा पता चला कि एक जो लड़की है उनमें से वो काफ़ी होशियार है, जो बातों से पता चला उसको। और बाद में उसने नज़दीक जाकर देखा तो सुंदर भी थी और होशियार भी थी। तो राजा को, राजकुमार को ऐसा लगा कि क्यों ना ये जो लड़की इससे हम शादी करें, ताकि जो राजकुमार की जो बीबी हो, जो राजकुमारी हो, वो सुंदर भी है और होशियार भी होगी। तो राजा ने फिर उस लड़की के घर वाले को शाम को बुलाया और पिताजी को बोला कि ऐसी ऐसी बात है, मुझे आपकी लड़की से शादी करनी है। तो पिताजी तो बहुत खुश हो गए, क्योंकि शादी के लिए रिश्ता मांगने वाला राजकुमार था। तो पिताजी घर पर खुशी से गए और अपनी बेटी को बोले कि ऐसी ऐसी बात है, राजकुमार आपसे शादी करना चाहते। लेकिन बेटी ने असहमति दर्शाई, वो बोली, मुझे राजकुमार से शादी नहीं करनी। और पिताजी नाराज़ होकर वापस लौटे और राजकुमार को बोले कि मेरी बेटी ने ना कहा है। तो राजकुमार तो हैरान रह गए कि मैं राजकुमार होकर भी अगर मुझे कोई ना कहता है तो कोई ज़रूर बात होगी। फिर राजकुमार ने उस बेटी से मुलाकात करने का, करने के लिए कहा। फिर पिताजी ने उस बेटी को बुलाया और राजकुमार ने पूछा, मैं राजकुमार होकर भी आप मुझसे विवाह विवाह क्यों नहीं करना चाहती? शादी क्यों नहीं करना चाहती? तो लड़की ने कहा कि आप भले आज राजकुमार हो, लेकिन क्या पता कल आपका राज्य जा सक, जा सकता है और कल आपके साथ अभी जो पैसा है, जो आपका नाम है, वो कल नहीं भी रहेगा तो फिर हम कैसे जिएँगे? तो आपके पास कुछ ना कुछ ऐसा कला होनी चाहिए, गुण होना चाहिए, कौशल होना चाहिए। तो राजकुमार को भी ये बात सही लगी। हो सकता है लड़की जो कह रही क्योंकि वो तो पहले ही होशियार थी, वो सच बात भी हो सकती है, कल राज्य जा सकता है। तो राजकुमार ने फिर उस लड़की की बात मान ली और उसको कुछ साल का, महीने का वक्त मांगा कि मुझे कुछ दिन के लिए वक्त दे दो, मैं आपको कुछ कला सिखा कर दिखाऊँगा। तो जो भी एक साल था या छः महीने थे, उस समय में राजा ने एक कला सीखी और वो कला ये थी, जो शाल पहनते राजकुमार या कोई भी आदमी तो शाल हाथ से बनाने की और उस पर नक्शी काम करने की जो कला है वो राजा ने सीख ली थी। तो राजा अभी शाल बनाने में काफ़ी उसको हस्तकला जो है उसके हाथ की सफ़ाई भी बहुत आ चुकी थी, वो बहुत जल्दी जल्दी शाल बना सकता था और उस पर जो डिज़ाइन यानी नक्शी काम करता था वो कोई नहीं कर सकता था। वो कला सिर्फ़ राजा के पास ही थी, जो राजा दूर से कहीं से सीख कर आया था। तो वैसे शाल कोई और बना भी नहीं सकता था, ऐसी राजा ने कला सीख ली थी। अभी कहानी को ये रुकवाते हैं, अभी चलते हैं चंदन की खेती की तरफ़। तो चंदन के पास जो दूसरा पौधा लगाना होता है, उसे मैंने पहले भी कह चुका, वो होता है होस्ट। तो अभी ये भी होस्ट का काम करेगा, ये नीम का पौधा, और ये इसका नाम मालूम नहीं मुझे। तो ये भी जंगली पेड़ ही है जो खेती के छोर पर पहले से ही थी, तो ये भी काम करेगा। और ये है चिलोरी का प्लांट, इसको काटे होते पेड़ है ये, तो ये भी काम करेगा। तो खेती के छोर पर लगाने का यही फ़ायदा है कि चंदन के पेड़ को बहुत सारे होस्ट मिलते हैं और ये काफ़ी तेज़ी से और अच्छा बढ़ता है। और हार्टवुड अगर अच्छा बढ़ेगा, हार्टवुड इनके अंदर आएगा। अभी इसको तो टाइम है, अभी बहुत ही छोटा है, बच्चा है, तो बाद में इसके अंदर हार्टवुड आएगा, तभी इसका हमें पैसा मिलेगा। अब चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। तो राजा ने फिर उस लड़की को बोला कि मैंने ऐसे ऐसी कला सीखी है। तो लड़की भी खुश हो गई। लड़की ने देखी कि राजा के पास अब एक गुण है, एक कला है शाल बनाने की, उस पर डिज़ाइन करने की। तो लड़की भी राज़ी हो गई, उनका, उनकी शादी भी हो गई और वो अच्छे से राजकुमार और राजकुमारी दोनों रहने लगे। उनका राज्य भी अच्छा चल रहा था। और कुछ साल बाद, महीने बाद राजा एक दिन उनके साथीदारों के साथ शिकार के लिए जंगल में निकल पड़ा और उन्होंने कपड़े भी वो शिकारी के तरह पहनते, पहने थे। तो जाते जाते उनको शाम तक कोई शिकार मिली नहीं और जब शाम को उन, वो शिकार का पीछा कर रहे थे, तब कुछ लोग अलग अलग दिशा में शिकार के लिए भटक रहे थे। तो राजा के जो साथीदार थे वो राजा से बिछड़ गए और राजा अकेला पड़ गया उस जंगल में। अब थोड़ी देर बाद क्या हुआ, राजा को कुछ लोगों ने, जंगली लोगों ने पकड़ पकड़ लिया और उन्हें बंदी बनाया। अब राजा ने बहुत बार कहा कि मैं राजा हूँ, मुझे छोड़ दो, मैं आपको जो चाहिए वो दे सकता हूँ। लेकिन लोगों ने उनकी कुछ भी सुनी नहीं और उस लोगों ने, उन लोगों ने राजा को बंदी बनाकर दूर जंगल में ले जाकर एक अंधेरी कोठड़ी में रखा ताकि राजा को कुछ भी ना दिखाई दे। राजा ने बहुत बार सुनाने की कोशिश की कि मैं राजा हूँ, मुझे छोड़ दो, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। तो ऐसे महीने बीते, इधर राजा घर पर लौटा नहीं तो राजकुमारी भी टेंशन में आ गई। वो चिंता करने लगी कि क्या हुआ। बहुत खोजबीन की, लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ क्योंकि वो जंगल के ऐसी जगह पर था और अंधारी कोठड़ी नीचे थी ज़मीन से तो किसी को पता भी नहीं चलता था कि इधर कोई रहता है या नहीं। तो आदमी बोल रहा था कि मैं अब राजा को दूसरे देश में भेजूँगा काम करने के लिए और मैं उन लोगों से पैसा लूँगा। लेकिन वो जो राजा को बेच, खरीदने वाला जो आदमी वो उसको ये टाइम लग रहा था तो इसके लिए ये जो पकड़ने वाला आदमी था उसको राजा को हर रोज़ खाना देना पड़ता था। तो एक दिन वो बोला कि और एक दो महीने के बाद हम आपको बेचेंगे। तो राजा ने बोला, दो महीने के बाद बेचेंगे तो ठीक है, लेकिन तब तक मैं आपको पैसा कमा कर दे सकता हूँ। तो उस आदमी ने बोला, कैसे? तो उसने बोला, मुझे कुछ आप कापड़ ला के दीजिए और कुछ दोरे धागे ला कर दीजिए, मैं उनके सहारे शाल बनाऊँगा और काफ़ी अच्छे बनाऊँगा, आप उन्हें बेचकर पैसा कमा सकते हो। तो उस आदमी ने वैसा ही किया, राजा को जो जो सामान लगता था वो ला कर दिया। राजा ने एक सुंदर सी शाल बनाई और उस आदमी को दे दी जिसने बंदी बनाया था राजा को। तो आदमी जाकर नज़दीक के शहर में वो शाल बिकने लगा और उसको बहुत पैसे मिलने लगे। तो एक दिन राजा ने बोला कि जगह जगह पर आप बेच दो, आपको और भी मैं पैसा कमा कर दे दूँगा। तो एक दिन वो जो आदमी है वो उसी राज्य में गया जहाँ का ये राजा था और वो जो शाल थी वो उसने वहाँ की जो राजकुमारी रानी है, रानी को दिखाई और रानी को पता चला कि ये शाल बनाने वाला और कोई नहीं, उनके पति है, राजा ही है। तो रानी को समझ, बात समझ में आ गई कि मेरे जो पति है, राजा है, वो अभी ज़िंदा है और ये इस आदमी के गिरफ्त में है। तो रानी ने उसके जो लोग थे उनको बोला कि इसका पीछा करो, ये आदमी कहाँ जाता है। तो चुपके से पीछा किया तो बाद में वो जंगल में गया जहाँ पर राजा को बंदी बना कर रखा था। तो रानी ने फिर और उसके जो सैनिक थे उनको भेजा और राजा को छुड़ा कर ले आई। तो कहानी ये है कि राजा के पास कुछ ना कुछ गुण था, इसलिए राजा बचा। और रानी ने जो पहले राजकुमारी ने जो फैसला लिया था कि कुछ ना कुछ गुण होने के बाद ही हम शादी करेंगे, तो वो भी सही था। अब यहाँ पर कहानी ख़त्म हो गई। तो हम ये कहानी सुनाने का मतलब ये है कि हमारे पास भी कोई ना कोई गुण होना चाहिए जो हमारे बुरे वक्त में हमारे काम आ गए, आ जाए, हम उसके सहारे हम ज़िंदगी में कुछ तरक्की करें। तो उसके लिए बहुत सारी मेहनत लगती है। अब वो राजा होकर भी उसने अपने जीवन में कुछ साल, कुछ महीने वो कला सीखने के लिए बिताए होंगे, तभी वो कला सीख पाया और उसने, उस कला ने उसकी जान भी बचाई। तो वैसे हमारे जीवन में हमें जो कला है, हमारे पास जो गुण है, वो गुण चाहे कोई कुछ भी हो सकता है, वो अपने आप को खोजना पड़ता है। मेरा गुण मुझे ही मालूम होगा, आपका गुण आपको ही मालूम होगा, जानकारी होगी उसकी। लेकिन ये सब करने के लिए वो समय देना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। जो लोग भी दुनिया में फेमस है, जिनके पास पैसा है, सिर्फ हम देखते हैं कि ये देखो इनके पास इतना पैसा है, फेमस है, लेकिन उनके पीछे बहुत उनकी मेहनत होती है। तो मेहनत के सिवा कुछ भी नहीं होता है। तो मैं यही कहूँगा कि हमेशा अपने काम में व्यस्त रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे। अगर मैं जो बातें करता हूँ आपको अच्छी अगर लगती है तो ही वीडियो देखे। मैंने पहले भी कह चुका हूँ कि अपना समय का सही जगह इस्तेमाल करना सीखो। अगर आपको मेरी बातें पसंद नहीं तो चैनल पर भी मत आना, क्योंकि मेरा चैनल बढ़ने से आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा, फ़ायदा मुझे होने वाला है। तो मैं आपसे कहता हूँ कि आप, आपको जिस चैनल का फ़ायदा है उस चैनल के आप सब्सक्राइबर हो जाओ, कुछ ना कुछ जानकारी ले लो और का, हमेशा काम में दंग रहो, मस्त रहो। बस यही रुकते हैं। बहुत ही टाइम लगा है कहानी सुनाने के लिए तो पर लेकिन कहानी उतनी थी। और चंदन की खेती कीजिए, खेती के छोर पर लगाए तो आपको भी फ़ायदा होगा। तो चंदन के बारे में तो आज ज़्यादा जानकारी नहीं दी मैंने, सिर्फ होस्ट की जानकारी दी। तो खेती के छोर पर करने के बाद ये होस्ट आपको फ्री में मिलेंगे। तो बस अपने काम में व्यस्त रहे, मस्त रहे, हमेशा दंग रहे।